यह जैसे यह 50-50 रुपे का इदर 60 रुपे का होता है बस इससे ज़ादा के नहीं है यह और यह वाले जो हैं यह 20-20 रुपे के हैं आप देख लोगे 50-60 रुपे 100 रुपे अभी तक तो यही वाली रेंज पे चल रहे हैं अच्छा यह वाले अच्छा इसका पौदा कितने का है यह कोटे 60 रुपे के बड़े 200 रेट को अच्छा गर्मी के अंदर मोती जो है जादा पूर्ण आता है तो यह माशालला आप देखो पूरा भराव है पूरों से और यह कितने का यह भी 50 रुपे का है यह 60 रुपे का है तो बड़े रीजनेबल प्राइज हैं अंदर के तो रेंसी की तरह के इंडूर होते हैं और यह मिर्च से लगी है रट वाड़े रट से लिए यह मिर्च का कितने का है यह 50 है अच्छे यह हाइब्रेड है यह नॉर्मल हाइब्रेड है बेगन भी है इसमें यह असल में आजकल हाइब्रेड पौदे आ रहे हैं जो कि छोपी हाइट के अंदर ही यह फल देने लगत हैं लेकिन यह शोशा के लिए होते हैं यह खा सकते हैं अच्छा यह देखें वह लास्ट में एक बेंगन लगा हुआ है यह अच्छा अच्छा यह इनके पास बड़े वाले पौट्स हैं वह भी पड़े हुए इनका रेर काफी रीजनेबल है तो हमारी जो हैं वो जरूर यहां पर विजट करें आप लोगों के लिए हम दुबारा से यहां पर आप कॉमेंट्स करते हैं कि नंबर दीजिए तो अमने बुला चलें एक वीडियो इनकी और पना लेते हैं तो आपको लोकेशन पूरी बता दी है जगा पूरी बता दी है अराम से यहां पर आएं जो जो पर संद आए उठाएं और दाड़ी में रखके ले जाएं जैसे आपको पता है हम में इतनी फर्माईश की लोगोंने कि इस नर्सरी की जो बिल्कुल सस्ते दाम हो यहां पौदें काफी तो इसकी बड़ी फर्माईश थी कि आप दुबारा कवरेज करें औ और गर्मियों की वराइटी दिखाएं यहां पर जो आई है क्योंकि सर्दियों में हमने वीडियो बनाई थी इस भाई इने सई से अपनी लोकेशन और नंबर वगारा भी शेयर नहीं कह रहा था तो काफी कमेंट्स आ रहे थे तो हमने बोला चले एक और इनकी वीडियो बन पूल वाले इस तरफ हैं यह उस तरफ रखेंगे ने सेजन वाले तो उस तरफ है अच्छा अच्छा और यह लोकेशन जरह गाइट कर दीजे है लोगों को लोकेशन तो यह ना अजाब कोलेज है सैफी कॉलेज के बिलकुत साथ यह समझे नर्सरी चले और यहां होते कौन ह बशिर भई बशिर भई के नाम से आप लेंगे तो दो नरसे नहीं हैं आदी किसी और की है और आधा पार्ट इना ऐसे ए आज बाई आज आज यह जाएं दोनों पौदों की फूड़ी को कर लेते इंट वर्मिशन ले लेते हैं सबसे पहले इससे ले लेते हैं यह कौन से जी यह नीम्बू है नीम्बू लगते हैं यह कितने काई जी अच्छा इसके क्या जाम है चार सो रुप है यह बहुत है और इससे आगे इंडूर प्लांट है इंडूर है ना यह बाले यह आउट्डूर है यह आउट्डूर हैं इसी की तरह के इंडूर होते हैं यह बाले यह बैगन भी है इसमें यह आजकल हाइब्रिट पौदे आरे हैं जो के छोटी हाइट के अंदर ही यह फल देने लगते हैं लेकिन यह शोशा के लिए होते हैं नहीं खा सकते हैं यह अच्छा यह देखें वो लास्ट में एक बैगन लगा हुआ है यह यह लंबे वाले और यह चुट यह कितने का बौद है पजार पजार यह बहुत अच्छा यह बहुत सारी जो हमारी अवाम की वाशी होगों कि यह उन्हें प्लोकेशन बताएं और हमने अपने वाले जो इनकी नर्सरी से लिए प्रफिक आपी पौदे लियां यह पौदे तो तक्रीमन काफी लियां मैं तो रह तरह का गुलाब प्रफिक लियां था वेलेबल माशाला वह हमने लिया था और सदा बाहर के पौदे और बेंता पौदे लिये थे अच्छा जी यह अच्छा इसका पौदा कितने गए यह कोड़े साट रुपे के बड़े दो सो डेड़ सो अच्छा गर्मी के अंदर मोती है जो है जादा पूलों से और यह कितने का यह भी पजास का यह साट रुपे का है तो बड़े रीजनेबल प्राइज है अंदर के अच्छा यह इस पर आज हैं यह कौन से बीच में जो लगा हुए कि यह प्लियाबाद यह बेल है गया बेल नहीं फौदा है फौदा है अच्छा यह क्या अ अच्छा और यह लाल जो है यह आज़ा इसके क्या दाम है यह जड़ सो रुपे कर दो है आप देख लोगे पचास साट रुपे सौर अभी तक तो यही वाली रेंज पे चल रहा है आज है यह वाला जो आपने बहुत अवामी है आम दौर पे हर जगा मिल जाते हैं अलग अलग फूलों में लेकिन ये जाद तर ऐसा होता है रेड वाला रेड ही देते हैं लेकिन ये दोनों उन में लगावा है समझें दोनों आ रहे हैं कलर तो ये कितने कैजी ये बीड़ सुक है ये माशाला ये जमीन में लगावा है ये पिछली दबा अच्छा पत्चे में दो कलर है नहीं कि लाल है उपर जा रहा है और ये दोनों तरफ आ रहा है अच्छा अच्छा ये छोटी भी होते हैं दर बिलकुल छोटे ये बीज बीज रुटे का होता है तो अगर किसी के पास पॉर्ट है तो वो खुद ले ले अगर रेंज नहीं है तो कंद वाला लेकर लगा ले खुद ही बढ़त हो जाएंगे तो ये सदा बाहर लगावा है सदा बाहर का अजिक भी बड़ा पॉद आई तो आचा ये तो माशायललह यहां तो एंड है लेकिन ये थी बड़ी नर्सरी एक ओवर्विव भी दिखादें वहां तक की नर्सरी माशाळला इनी भाई की है आच है ये शर्साइट वाली भी दिखा दें थोड़ा तो ये दूसरा पार्ट अचे यह वही नर्सरी के दूसरा हिस्सा है और यह है कि इनके हमने बोला चलें आपको यह भी थोड़ा सा दिखा देते हैं ओवर्वीज का पूरा तो यह जैसे यह 50-50 रुपे का इदर 60 रुपे का होता है बस इससे जारा के नहीं है यह और यह वाले जो हैं यह 20-20 रुपे क यह यह पार्ट नहीं है इसमें पॉर्ट नहीं है सिर्फ ठैली में लगे में यह वाले 50-60 रुपे के और इसी में आप फिर इस तरफ आजाएं यह रेट विन के भी ऐसे हैं जैसे यह बीच बीच में जो हैं यह जादा के इसे यह 600-800 इस तरह हैं लेकिन यह जैसे 100-100 तो हमने जाते जाते हैं कि आप इस जगा है यह जैसे बड़े पौध है तो इसमें यह अलग अलग रेट के हैं कोई 1200 रुपे का है कोई 800 रुपे का है तो यह बल्ला बिलकुल बने वे पौध हैं पूरे इनके गंबले भी बहुत बड़े बड़े ये जैसे ये धाईड़ी सो रुपे के तो ये भी अच्छे खासे बढ़े ही हैं हाँ तो अच्छी नर्सरी ही अगर कराची में देखी जए लगा पास है काफी बड़ी नर्सरी यहाँ है जाए बड़े इजने पर अच्छा अभी यह देखें जैसे सदा बहार है ना उसी के यह समझें नसल में से होगा सदा बहार नहीं है लेकिन उसका यह देखो जैसे विपकल में मिक्स करके बनाते है ना उस तरह का यह यह बेल है वही जो पाउजी वाली जिसमें और इंज वह अपना उसमें भी आती है रेड कलर में बेले हैं इतर सारी और यह बड़ी बेले हैं अगर किसी को यह भी चाहिए होती हैं तो यह यह भी दे देते हैं तो यह है कि जैसे आप दरवाजा बनाने के लिए एक गार्डन का या कुछ उसमें भी यह यूज कर सकते हैं हल्डार भी है और जो पूलों वाले ऐं हैं प् profoundly है यह इंडर है सारे पड़ है लिए पेशच से वाले इस lazy acum single वाले हिसथर और यह यह वाला यह रोज पूरी तो यह गुलाब नहीं है। यह चाइना रोजाना तो यह पूरी प्याल जाती है यह एक्सर करूं में लगी हो यह दर्मियों में लगती है यह अदि यह प्यादा होता है यह बस ऐसे ही है वह पानी के बगार चलता है वह है अच्छा आप यहां से ओन कर दो अच्छा यह थोड़े फैंसी बहुदे भी हैं यह कंगी पाम है यह कंगी पाम तो महंगा होता ही है कितने कहें यह पांच हजार गया कंगी पाम और इसके बराबर में यह वह ही है अच्छा जी और आज आए जी यह साट रुपे पचास रुपे और यह इंडूर प्लांट है तो इधर से आगे आजाएं यह देखें यह ऐसा फील हो रहा है जोड़े जलाव है लेकिन इसका कलर ऐसा है अच्छा यह मोती है यह बड़े पौदें इसके बाद यह वाला कौन सा भई यह क्रिस्मस ट्री अच्छा इसके क्या प्राइज है यह हजार रुपे के इसाफ से अच्छा जी और यह जो है यह कौन सा लगा वह और कड़ी पता के कितने का अच्छा और यह गुलाब लगे हैं सारे अच्छा अच्छा यह बीसी तरह के राम में यह चाइना रोज यह दो डाइस और यह देखें यह तोड़े फैंसी भी है यह बनानी पड़ती है यह कितने गए यह 15 सोग है तो आज हैं इंडूर प्लांट भी है यहां पर माशालला बहुत सारे यह सारे इंडूर रगे मैं अच्छा इसनेक प्लांट इंडूर है ना यह सारे इंडूर है हाँ घर के अंदर आप चलाओ इससे यह साय वाली जो जगह हैं इनके क्या प्राइज है वैसे जैसे यह यह 200 रुपे के हिसाब के यह थोड़े जादा के हैं बाकी यह नहीं रेंज में चल रहें अच्छा यह कौन सी बेल है इसकी बेल कित्तेगी है यह 200 रुपे अच्छा यह लग जाती है राम से अच्छे जी और यह कौन सा प्लाइंट के लास है यह कितने का पौद है यह 200 यह वी 200 होता है हमने प्पीजाफ़ेंट से सारे अप्लाइक सुफेश है यह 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 यूका है यह साफ जाता है लोगाइक पेले भी था जब आये ते अच्छे अच्छे और यह सीजनल है सारे यह तो बो आना हर मही उसमें आता है सर्दी गर्मी इसमें यह सीजनल है कुछ आगे जो लगे वे हैं है नहीं इनका ओरिजनल कलर है यह यह इनका अश्जाय लगए नहीं यह यह ऐसा और यह सीजनल यह अभी बस एंड हो गया है न इसका सीजनल है यह सेफी कॉलेज है और इसी के आप समझो यह लेफ साइट पे है मुझे बहुत सुरा लगते हैं यह जो पॉट्स के अंदर छोटे-छोटे प्लांट्स लगाए होते हैं आप अपने टेरिस में बलकुनी में वहां पर रख सकते हैं इसको हैंड करके यह सारे हैं तो इनका जब सीजन खतम हो जाता है तो क्या मुझा जाता है फूल खतम हो जाता है थीक है अच्छा यह इनके पास बड़े वाले पॉर्ट्स हैं वह भी पड़े हुए इनका रेट काफी रीजनेबल है तो हमारी जो वीवर्स हैं वो जरूर यहां पर विजट करें आप लोगों के लिए हम दुबारा से यहां पर आप कॉमेंट्स करते हैं कि नंबर दीजिए तो अमने बोला चलें एक वीडियो इनकी और पना लेते हैं तो आपको लोकेशन पूरी बता दी है जगा भी बता द आपके दिखाती है यह खाद है 200 रुपे की वोरी होती है खाद और मिट्टी मिक्स करके यह देते हैं 500 रुपे जब पॉंटिटी में जाद हो तो 1500 वोरी के हिसाब से देते हैं वैसे सुजूकी भी मिलती है लेकिन सुजूकी अगर इतनी जरुवत नहीं होती लोग जासतर एक दो वोरी ले जाते हैं तो अब यह वीडियो फुल डेटेल में आपको बना के देती है उमीर आपके सारे सवालों के जवाब होगी है अच्छे जनाब ने जो चैनल पर आने वाले हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें हम काक्र टाम के बाद हमने व्लॉग स्टा झाल